नमस्कार। बुध ग्रह वक्री चाल में 10 तारीख को शाम को पाँच बजकर सोलह मिनट पर देंगे सौगात और छह राशियों से होंगे महाप्रसन्न। धन प्लस धन इज इक्वल टू महाधन। आप सोच रहे होंगे ये कौन सी आज ज्योतिषी जी ने कैलकुलेशन बना दी गणित की कि धन प्लस धन इज इक्वल टू महाधन। जब धन का स्वामी और दूसरे धन भाव का स्वामी मजबूत स्थिति में हो तो महाधनाढ्य योग बन जाता है। One plus one is equal to two, ऐसे ही धन प्लस धन इज इक्वल टू महाधन। क्योंकि ज्योतिष के अंदर बारह भावों में कुछ स्थान एक चीज को रिप्रेजेंट करते हैं तो कुछ स्थान ऐसे होते हैं जो दो दो चीजों को रिप्रेजेंट करते हैं। इसलिए इस प्रकार का आज थंबनेल का चयन किया गया है। स्वागत करता हूं आप सभी दर्शकों का हमारे YouTube channel astro Manvendra Rawat पर और हमारे Facebook page वैदिक एस्ट्रो 24 व एस्ट्रो 24 पर। दोस्तों आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं कि कौन-कौन सी राशियों को क्या-क्या मिलने जा रहा है। बुध ग्रह, शुभ ग्रह जब वक्री होता है तो उसके फल देने की क्षमता और ज्यादा बढ़ जाती है। अभी आपके गली मोहल्ले में कोई बड़े संत महात्मा आ जाएं और आपको आशीर्वाद दे करके आगे निकल जाएं, परंतु वापस लौट करके फिर आप ही की गली से उनकी निकासी हो, यानी कि जाना भी उनका आप ही की गली से हो, तो एक बार पुनः आपको उनका दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हो जाएगा। यह उनकी वक्री चाल हुई, वो आगे निकल जाते तो आपको एक ही बार दर्शन मिले, परंतु वो वापस आप ही की गली से होते हुए निकले तो आपको दोबारा दर्शन मिल गए। तो ऐसे ही जब कोई ग्रह अपनी राशि में वक्र चाल में चलता है, उल्टा चलता है, क्योंकि वो वहीं से पहले निकला होता है और उसके बाद फिर वो उल्टा चल रहा है उसी राशि में, तो वो शुभ ग्रह होगा तो अच्छा फल दे देगा, अशुभ ग्रह होगा तो हानि कर देगा। विद्या के, बुद्धि के, वाणी के, वाक शक्ति के, त्वचा के, मित्र सुख के, शिल्प कला के, हस्तकला के, व्यापार के, गणित के, ज्योतिष के, तार्किक बुद्धि के, मामा मामी के, इनके कारक होते हैं। अभिनय के, प्रकाशन, चित्रकारिता, फिल्म लाइन, लेखन कला, इन चीजों के कारक होते हैं। अकाउंट्स के कारक हैं, वकालत के कारक हैं, चित्रकला, शिल्पकला, हस्तकला, बुद्धिजीवी हैं, इसलिए जितने भी इस दुनिया में बौद्धिक स्तर के कार्य होते हैं उन सभी में बुध का इन्वॉल्वमेंट सबसे ज़्यादा देखा जाता है। अब इतनी सारी चीज़ों का कारक ग्रह जब वक्री होगा तो आपके और हमारे जीवन को विशेष रूप से प्रभावित करेगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और चर्चा को प्रारंभ करते हुए आपसे बात करना चाहूँगा सबसे पहले मेष राशि के बारे में कि कौन सी आखिर वो छह राशियां हैं जिनसे बुध ग्रह महाप्रसन्न हो गए हैं। जी हाँ, तो मेष राशि के जितने भी जातक मुझे इस समय सुन रहे हैं, आप ध्यान से समझना और मेरी बात को कोशिश करना समझने की। अब विषय आता है कि 10 तारीख को शाम को ये वक्री होंगे, तो दिनांक 3 जून को दोपहर में 1 बजे के आसपास ये मार्गी हो जाएंगे, यानी कि फिर वृषभ राशि में सीधे चलने लगेंगे। और उस समय पर आपके लिए कुछ और बेहतरीन योग भी बनेंगे, वो भी मैं आगे आने वाले दिनों में आपको बताऊंगा, क्योंकि वृषभ राशि में बुध भी आने वाले हैं उसी टाइम के आसपास। दोस्तों, सबसे पहले मेष राशि की चर्चा करते हुए कहना चाहूंगा कि आपके धन के घर में बुध ग्रह वक्री हो रहे हैं। धन भाव में एक शुभ ग्रह का वक्री होना, अपने मित्र वृषभ राशि यानी कि शुक्र की राशि में वक्री होना आपके धन धान्य के लिए बहुत अच्छा है, आपके यश के लिए अच्छा है, आपके वाक शक्ति के लिए, चित्रकला के लिए अच्छा है, स्पोक्स पर्सन के लिए अच्छा है। जितने भी लोग सिर्फ अपनी भाषा से, अपने शब्दों से पैसा अर्जित करते हैं, उन सब लोगों के लिए अच्छा है। ये कहना चाहूंगा मैं आपसे। आपको धन के अवसर मिलेंगे, आपको पैसा देंगे, आपके लिए बुध ग्रह विशेष रूप से स्थिति को मजबूत करेंगे। पर एक बात है जिसका आपको ध्यान रखना होगा, और वो रहेगी कि स्वास्थ्य के स्वामी होकर के भी वक्री हो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में त्वचा संबंधित और एलर्जी और गले से संबंधित विकार, ये भी आपके तनाव और चिंता का मुख्य कारण बनते हुए नजर आ रहे हैं। ये रहा फल मेष राशि का। अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट राशि की। राशि का नाम रहेगा वृषभ। जी हां, वृषभ राशि शुक्र की राशि, शुक्र के प्रिय मित्र बुध। तो जितने भी जातक मुझे वृषभ के सुन रहे हैं, आपके लिए धन प्लस धन इज इक्वल टू महाधन वाला नियम एप्लीकेबल हो जाएगा, क्योंकि सेकंड हाउस की लॉर्डशिप बुध ग्रह के पास, फिफ्थ हाउस की लॉर्डशिप बुध ग्रह के पास, फिफ्थ हाउस धन का, सेकंड हाउस धन का, और आपके प्रथम भाव में मान सम्मान के घर में गोचर कर रहे हैं, वक्र चाल में गोचर कर रहे हैं। आपको आगे आने वाले दिनों में जबरदस्त गेन होगा। लगभग ये समय आपके लिए तेईस दिन का रहेगा। कुटुंब का सुख मिलेगा, धन के संग्रह बनेंगे, पारिवारिक सुख बढ़ेगा, मित्र का विद्या का सुख बढ़ेगा, खाद्य पदार्थों की आपूर्ति होगी और साथ में अपनी वाणी से, अपने शब्दों से धन अर्जित करोगे। और पंचम भाव जो विचार शक्ति का होता है, नीति का होता है, प्रबंध कला का होता है, मकान जमीन जायदाद में उन्नति होगी। और पंचम भाव अकस्मात धन लाभ का होता है और पंचम भाव शेयर मार्केट का भी होता है। इसका मतलब आपको शेयर मार्केट से पैसा मिलने जा रहा है। जी हाँ, शेयर मार्केट से धन मिलने जा रहा है। तो अब यहां पर आपके लिए यह नियम पूर्ण रूप से यहां लागू हो जाता है। इसलिए केवल आपसे इतना कहना चाहूंगा कि अब आप कर सकते हैं जो करना चाहते हैं। और इतना ही नहीं, बुध ग्रह जहां वक्री हो रहे हैं, जिस स्थान में वक्री हो रहे हैं, उस स्थान में, उस राशि में इनको दिशा बल प्राप्त होता है। इसका मतलब आप अपनी दिशा के अंदर ही बलवान हो जाएंगे। अब आपसे बात करते हैं नेक्स्ट राशि की। राशि का नाम रहेगा सिंह। जितने भी जातक मुझे अब सिंह के सुन रहे हैं, आपके लिए जो परिस्थितियां बनेंगी वो भी यहां पर धन प्लस धन इज इक्वल टू महाधन वाली बनेंगी। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी है बुध, धन के स्वामी है बुध और कर्म भाव पर वक्री हो रहे हैं। इसका मतलब नौकरी में, कर्म में, व्यापार में उन्नति के मार्ग बनेंगे। इसका मतलब लाभ बढ़ेगा, इसका मतलब धन की आवक होगी। इतनी सारी चीजें यहां पर सिंह राशि के दर्शकों को मिलने जा रही हैं। और इनफैक्ट दिनांक चौदह तारीख के बाद तो सूर्य देव भी बुध के पास आ जाएंगे और सूर्य बुध की एक सुंदर युति बनेगी। इन दोनों की युति और वक्री बुध ये मिलकर के आपको ऊपर उठाएंगे, अच्छा गेंद देंगे, ये मैं आपसे कहना चाहता हूं। दोस्तों, वक्री बुध कर्म भाव पर, दसम भाव पर बैठे तो अच्छा फल देता है, क्योंकि दसम भाव कर्म का होता है और इस भाव के कारक भी बुध ग्रह होते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो टेंथ हाउस है इसके चार कारक होते हैं। एक होता है सूर्य, बुध, गुरु और शनि। चार ग्रह दसम भाव का प्रतिनिधित्व करते हैं कारक के रूप में। कारक का मतलब होता है एक्स्ट्रा चार्ज, एक्स्ट्रा मंत्रालय। जैसे आपके पास एक मंत्रालय है और साथ में एक एडिशनल चार्ज दे दिया, आपके पास एक जिम्मेदारी है, आपको कोई दूसरी एडिशनल दे दी। तो ऐसे ही ज्योतिष में इन भावों के कारक के रूप में भी ग्रहों को जिम्मेदारी दी जाती है, इसलिए उनको बोलते हैं कारक। इसलिए ज्योतिष में भाव, भाव का स्वामी और भाव के कारक के अनुरूप फल प्राप्त होता है। कुछ वो लोगों को मेरी बात सर के ऊपर से जाती हुई नजर आएगी, पर जो ज्योतिष के इच्छुक हैं उनके लिए ये जो मैंने अभी पिछले एक दो मिनट बोले ये बड़े महत्वपूर्ण और बड़े लाभप्रद रहेंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट राशि की। नाम रहेगा कन्या। जी हां, बुध की ही राशि। बुध इस राशि का प्रतिनिधित्व करते हैं और जितने भी जातक मुझे अब कन्या के सुन रहे हैं, आप ध्यानपूर्वक सुनिए। आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह भाग्य स्थान पर वक्री होंगे। जी हां, भाग्य स्थान पर, और वो भी कर्मेश होकर के। अपनी राशि से बारहवें जरूर है, नौकरी के अंदर थोड़ी सी कठिनाई चुनौतियां जरूर रहेंगी नौकरी वालों के लिए, परंतु पॉलिटिशियंस के लिए, व्यापारियों के लिए, उन लोगों के लिए जो सम, जो मान सम्मान के भूखे हैं, उन लोगों के लिए जो लाइजनिंग का काम करते हैं, जो शेयर बाजार का काम करते हैं, उन लोगों के लिए अच्छा है जो भाग्य के भरोसे बैठे हुए हैं कि भाग्य हमारा साथ देगा। तो यहां भाग्य साथ देता हुआ आपका नजर आ रहा है। इस प्रकार का ग्रह गोचर आपकी जन्मपत्री में बन रहा है। दोस्तों, कन्या राशि भी है, एक अच्छी राशि के रूप में उभर के आने वाली है आगे आने वाले समय में। अब मैं आपसे बात करता हूं नेक्स्ट राशि की, और नाम रहेगा मकर। जितने भी मकर राशि के दर्शक इस समय मुझे सुन रहे हैं, आपकी जो ग्रह गति रहेगी उसके अनुसार बुध ग्रह ट्रांजिट पंचम भाव में कर रहे हैं और वक्र चाल में कर रहे हैं। भाग्येश बुध वक्री होकर के पंचम भाव में रहेगा तो आर्थिक रूप से आपको लाभ देगा, पैसे का योग बनाएगा और सुंदर योग बनाएगा, ऐसा आपकी जन्म पत्रिका कहती है। इसलिए आपको भी अच्छा खासा लाभ मिलेगा, इसमें किसी प्रकार का कोई दो मत नहीं है। आपको संतान का सुख भी मिलेगा, आपके रुके हुए कार्य भी बनेंगे और आप अपनी बुद्धि से धन अर्जित करेंगे। ऐसा भी एक ग्रह गोचर आपकी राशि में बन रहा है। दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट राशि, और वह रहेगी कुंभ। जितने भी जातक मुझे कुंभ के सुन रहे हैं, आपके लिए जो गोचरीय स्थिति रहेगी उसके अनुसार केंद्र में चतुर्थ भाव में बुध ग्रह वक्रचाल में सुख साधन के घर में रहेंगे तो अकस्मात तीन गुना तीव्रता के साथ में प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो डिस्प्यूट चल रहे हैं उनको सॉल्व करने का एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करेंगे।
अच्छा समय है, लाभप्रद है, इसका लाभ उठाया जा सकता है, ये मैं अपनी वीडियो के माध्यम से आपको कह देना चाहता हूं। इसलिए दोस्तों, कुंभ को भी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, बेहतरीन मिल रहा है। प्रॉपर्टी, वाहन, जमीन, जायदाद, राजनीति, सुख साधन, चौपाई का सुख और यहाँ पर कंसल्टेंट और अपनी वाणी से तो आप पैसा कमाएंगे ही। ये है फल। अगर आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ या रत्न लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। अभी इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।